नमस्कार दोस्तों, इन्फिल्स टु बॉलिवुड में आप सभी का स्वागत है, मेरे नामी महेश दोस्तों रितिक रोसन को तो हम लोगों ने फिल्मों के अंदर ही सारा एक्शन स्टर्ण करते हुए देखा है सूपर हीरो की भूमिका में भी देखे हैं क्रिश मूवी में तो आपको बताते कि रितिक रोसन जिस तरह से रिल लाइफ में फिल्मों में एक्शन सीन्स करते हैं सूपर हिरो बन करके लोगों की जान बचाते हैं उसी तरह से रियल लाइफ में भी रितिक रोशन ने एक लड़की की जान बचाई है तो आपको बताते कि 26 जुलाई को मुंबाई में आई बाड में रितिक रोसन ने एक लड़की की जान बचाई है सूपर हिरो बन करके इसके बाद नेक्स्ट अब्डेट जिसने बॉक्स आफिस पर तहलका मचा दिया और साल 2020 की सूपर हिट ब्लॉक्बस्टर फिल्मों की लिस्ट में फर्स्ट नंबर पर ट्रेंड करती है अलावकुंट फूरा मलो तो दोस्तों बात करें फिल्म के लीडिंग स्टार कास्ट के बारे में तो फिल्म के अंदर अलू वरजुन साउथ के सूपर स्टालिस स्टार अलू वरजुन उनके अपोजिट लेडरोल में बॉलीवुड से लेके साउ तक धमाल मचाने वाली तूजा हेगड़े नजर आई थी अलावकुंट फूरा मलो मुवी हर लैंग्वेज में काफी धमाल मचाई है अब दोस्तों वैसे में सवाल ये उड़ था कि आखिरकार अलावकुंट पूरा मलो मुवी हिंदी भासा में कब रिलीज की जाएगी जी हाँ दोस्तों आपको बताना चाहूँगा दोस्तों कि इस फिल्म को लेकर के फैंस काफी ज़्यादा एकसाइड़ है हिंदी लवेंगिस में देखने के लिए सु ऐसे मैं आपको बता दें अलावकुंट पूरा मलो मुवी को अब तक हिंदी भासा में रिलीज कर दिया गया होता लेकिन बताना चाहूँगा कि कोरोना वाइरिस की वज़े से पूरी फिल्म इंडास्टी का काम रुका पड़ा है जिसकी वज़े से इस फिल्म को हिंदी भासा में डब नहीं किया जा सका तो दोस्तों बाप किज़ा कि आखिरकार फिल्म हमें कब देखने को मिलेगी तो आपको पता दें साल 2021 में हमें ये फिल्म हिंदी भासा में देखने को मिलेगी इसके बाद नेक्ष्ट अप्डेट साउत्प फिल्म इंड़स्टी में एक अलगी पैचान बनाने वाले अलू अर्जुन की फिल्मों का जवाब नहीं फिल्मों के अंदर फिल्लर एक्षन बड़े पैमाने पर होते हैं फैनली हम अलू अर्जून को sailist star के साथ एक action star के नाम से भी चानते हैं सूपरस्टवर अलू अर्जून एक अच्छे actor के साथ एक अच्छे dancer भी है ये तो हम सभी लोग जानते हैं इसके बात बात करते हैं अलू आर्जून के आने वाले 21 फील्म के बारे में यानि कि दोस्तो हैस ए ए ट्वंटी वन के बारे में तो आपको बता दें कि फिल्म का फस्ट लुक चारी कर दिया गया है सोसल मीडिया पर तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि फिल्म के फ़स्ट लुक में अलू वर्जुन काफी स्टाइली संदाज में हमें देखने को मिल रहे हैं तो दोस्तों बात की जब फिल्म की रिलीस डेट के बारे में तो आपको बता दे फिल्म हमें साल 2022 में देखने को मिलेगी अलाकि दोस्तो फिल्म की स्टोरी, फिल्म की शूटिंग, फिल्म की अधर स्टार कास्ट, फिमेल अब नित्री के बारे में अभी तक कुछ भी खुलासा नहीं किया गया है इसके बाद नेक्स्ट अब्डेट जिसमें अक्षे कुमार प्रित्थी वीराज की भूमिका में नेजर आएंगे दोस्तो फिल्म के अंदर अक्षे कुमार का हमें प्रित्थी वीराज जैसा लुक देखने को मिलेगा लेकिन दोस्तों क्या आपको पता है साल 2020 में इस कोरोना काल के मसीहा सोनु सूद भी नजर आने वाले हैं जिहांसों इस बात पर बहुती बड़ा खुलासा की जा गया है कि फिल्म के अंदर सोनु सूद का भी बहुती स्पेसल रोल होने वाला है अलाकि दोस्तों सोनु सूद के बारे में बात की जाया तो इस कोरोना काल में मसीहा के रूप में हमें देखनों को मिले थे